हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Be Topper में। दोस्तों आप सभी जानते हैं कि 10 बज गए, हम लोग लाइव आ ही गए हैं और आज हम आपके लिए ट्रेड के मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQ लेकर आए हैं, तो आप सभी लोग फटाफट तैयार हो जाएं। आज का पहला क्वेश्चन और सीरीज का 161 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस धातु के द्वारा लेथ की स्टडी रेस्ट के पैड बनाए जाते हैं? चलिए आप लोग फटाफट इसका राइट आंसर कमेंट करिए क्वेश्चन नंबर 161 का। दोस्तों काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और जो 12 जनवरी को आपका पेपर होने वाला उसके अनुसार जो बहुत महत्वपूर्ण टेस्ट पेपर आज का होगा जो मैं करा रहा हूँ। काफ़ी इंपॉर्टेंट टेस्ट पेपर आज मैं ढूंढ कर लेकर आया हूँ, इसीलिए मैंने कुछ ऊपर के क्वेश्चन भी छोड़ दिए जहाँ से क्वेश्चन अच्छे नहीं थे, जो इंपॉर्टेंट है मैंने वही उठाया है। चलिए क्वेश्चन नंबर 161 का राइट आंसर ज़्यादातर लोग सही कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 161 का, चलिए क्वेश्चन नंबर 161 का राइट आंसर ऑप्शन सी सही है, ब्रास। चलिए क्वेश्चन नंबर 162 की ओर चलते हैं। निम्नलिखित में से टैप टूटने का मुख्य कारण क्या है? चलिए फटाफट आप लोग बताइए टैप टूटने का मुख्य कारण क्या है। क्वेश्चन नंबर 162 का राइट आंसर आप लोग दीजिए फटाफट। क्वेश्चन नंबर 162 का राइट आंसर ऑप्शन बी सही है, टैपिंग होल बड़ा होना। चलिए क्वेश्चन नंबर 163, स्टील में कार्बन की मात्रा बढ़ाने से क्या होता है? बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप सभी को इसका उत्तर देना है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट मैं कर दे रहा हूँ इस क्वेश्चन को, सभी को इसका उत्तर देना। चलिए फटाफट आप लोग कमेंट करते रहिए। क्वेश्चन नंबर 163 का, स्टील में कार्बन की मात्रा बढ़ाने से क्या होता है? क्वेश्चन नंबर 163 का राइट आंसर ऑप्शन ए सही है, हार्डनेस बढ़ती है। चलिए क्वेश्चन नंबर 164 की ओर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा स्ट्रक्चर अधिक स्ट्रांग होता है? चलिए आप लोग बताइए। क्वेश्चन नंबर 164 का राइट आंसर फटाफट आप लोग कमेंट करते रहिए। क्वेश्चन नंबर 164 का राइट आंसर ऑप्शन बी सही है, पियरलाइट। चलिए क्वेश्चन नंबर 165 है, निम्नलिखित में से कौन सा क्विचिंग माध्यम अधिक तेजी से ठंडा करता है? चलिए दोबारा मैं पढ़ देता हूँ, निम्नलिखित में से कौन सा क्वेंचिंग माध्यम अधिक तेजी से ठंडा करता है? ये रहे इसके ऑप्शन। चलिए फटाफट आप लोग आंसर करते रहिए। क्वेश्चन नंबर 165 का आप लोग राइट आंसर करते रहिए। क्वेश्चन नंबर 165 का राइट आंसर ऑप्शन ए सही है, ब्राइन घोल। चलिए क्वेश्चन नंबर 166 है, लेथ टूल पर रेक एंगल किस लिए दिया जाता है? चलिए आप लोग बताइए। क्वेश्चन नंबर 166 का आप लोग राइट आंसर कमेंट करते रहिए। क्वेश्चन नंबर 166 का राइट आंसर ऑप्शन ए सही है, चिप्स को निकालते समय गाइड करने के लिए। चलिए क्वेश्चन नंबर 167 है, निम्नलिखित में से कौन सा टेपर इंडियन स्टैंडर्ड के अंतर्गत डिजाइन की गई मशीनों पर दिया जाता है? चलिए आप लोग क्वेश्चन नंबर 167 का राइट आंसर बताइए।
क्वेश्चन नंबर 167 का राइट आंसर ऑप्शन सी सही है, ब्राउन और शार्प टेपर, ये वाला ऑप्शन सी सही है, मैट्रिक टेपर। क्वेश्चन नंबर 167 का राइट आंसर ऑप्शन सी सही है, मैट्रिक टेपर। चलिए क्वेश्चन नंबर 168 की ओर चलते हैं। स्पाइरल फ्लूटेड टाइप के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? चलिए आप लोग फटाफट बताइए क्वेश्चन नंबर 168 का राइट आंसर। चलिए आप लोग आंसर करते रहिए 168 का। क्वेश्चन नंबर 168 का राइट आंसर ऑप्शन ए सही है, स्टाल वाले सुराखों की टैपिंग के लिए प्रयोग किया जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 169 है, निम्नलिखित में से किस फर्नेस में पिग आयरन से राट आयरन बनाया जाता है? Very very most important question. चलिए आप सभी को इसका उत्तर देना है फटाफट। आप लोग बताइए किस फर्नेस में पिग आयरन से राट आयरन बनाया जाता है? आप सभी लोगों को इसका उत्तर देना है। क्वेश्चन नंबर 169 का राइट आंसर ऑप्शन बी सही है, क्यूपोला फर्नेस। चलिए क्वेश्चन नंबर 170 है, एलॉय स्टील में कुछ निश्चित गुणों में सुधारने के लिए मिश्रण तत्व मिलाए जाते हैं, निम्नलिखित में से किस मिश्रण तत्व में प्रसार का न्यूनतम गुणांक होता है? चलिए आप लोग फटाफट 170 का राइट आंसर कमेंट करते रहिए। क्वेश्चन नंबर 170 का राइट आंसर आप लोग करते रहिए। इसका राइट आंसर ऑप्शन डी सही है, टंगस्टन। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन ये भी है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। क्वेश्चन नंबर 171 है, माइल्ड स्टील के वर्क पीस के होल में 10 मिमी गहराई में टैप टूट गया है, निम्नलिखित में से किसका प्रयोग करके उससे बाहर निकाला जाएगा? चलिए आप लोग बताइए क्वेश्चन नंबर 171 का राइट आंसर करते रहिए आप लोग। चलिए आप लोग 171 का राइट आंसर करते रहिए दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 171 का राइट आंसर ऑप्शन सी सही है, प्रत्यक्षता ड्रिलिंग द्वारा। चलिए क्वेश्चन नंबर 172 है, ग्रे कास्ट आयरन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? चलिए ये ऑप्शन ए और बी दिख रहे हैं, मैं दिखा रहा हूँ सी और डी, ये है ऑप्शन सी और डी। चलिए आप लोग फटाफट अब इसका राइट आंसर कमेंट करते रहिए। क्वेश्चन नंबर 172 का आप लोग करते रहिए राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 172 का राइट आंसर ऑप्शन डी सही है, स्टील की अपेक्षा कंप्रेसिव और शियर स्ट्रेंथ अधिक होती है और टेंसाइल स्ट्रेंथ कम होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 173 की ओर चलते हैं। एक होल जिसकी न्यूनतम विचलन 0 होती है को बेसिक होल कहते हैं। बेसिक होल के लिए निम्नलिखित में से कौन सा अक्षर प्रयोग किया जाता है? चलिए आप लोग क्वेश्चन नंबर 173 का फटाफट से राइट आंसर कमेंट करते रहिए। चलिए आप लोग करते रहिए। क्वेश्चन नंबर 173 का राइट आंसर ऑप्शन डी सही है, एच। चलिए क्वेश्चन नंबर 174 की ओर चलते हैं। कोर्स पिच वाली ISO metric thread को जब काटा जाता है तब कंपाउंड रेस्ट को स्विबल करना चाहिए। चलिए आप लोग बताइए 174 का राइट आंसर। 174 का आप लोग राइट आंसर करते रहिए।
क्वेश्चन नंबर 174 का राइट आंसर ऑप्शन बी सही है, 30 डिग्री। चलिए क्वेश्चन नंबर 175 है, एक्सटर्नल थ्रेड्स काटने से पहले वर्क पीस के निम्नलिखित में से किस डायमीटर की टर्निंग करनी चाहिए। चलिए आप लोग क्वेश्चन नंबर 175 का राइट आंसर कमेंट करते रहिए। क्वेश्चन नंबर 175 का राइट आंसर ऑप्शन ए सही है, मेजर डायमीटर। चलिए क्वेश्चन नंबर 176 की ओर चलते हैं। थ्रेडिंग करते समय जब थ्रेडिंग टूल थ्रेड के अंत तक पहुंच जाता है तब टूल को, चलिए आप लोग फटाफट राइट आंसर कमेंट करते रहिए। क्वेश्चन नंबर 176 का, फ्रेंड हमारे पास समय कम है इसीलिए मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू ला रहा हूँ, चैप्टर वाइज नहीं करा रहा हूँ, लेकिन मैं अभी जो शाम को क्लास होगी वो सब चैप्टर वाइज करा रहा हूँ। और मैंने अभी सुबह 8 बजे आप लोगों को रीजनिंग की क्लास कराई है, जिन लोगों ने ना देखा हो देख लें। और 12 बजे भी मैथ में लाइव कराऊंगा, तो आप सभी लोग जरूर आइए 12 बजे मैथ में लाइव, बहुत अच्छा टेस्ट पेपर कराएंगे। कल रात मैंने ट्रिग्नोमेट्री यानी त्रिकोणमिति का कराया था, जिन लोगों ने ना देखा हो देख सकते हैं। और आज 12 बजे सभी लोग आइए, मोस्ट इंपॉर्टेंट मैथ का लाइव टेस्ट होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 176 का राइट आंसर ऑप्शन सी सही है, टूल द्वारा कट लगाते समय पीछे हटा लेना चाहिए। चलिए क्वेश्चन नंबर 177 है, निम्नलिखित में से लेथ टूल का कौन सा चिप्स के आसान बहाव के लिए सहायक होता है। चलिए आप लोग 177 का राइट आंसर कमेंट करते रहिए। क्वेश्चन नंबर 177 का राइट आंसर ऑप्शन ए सही है, टॉप रैंक एंगल। चलिए क्वेश्चन नंबर 178 चलते हैं। सेंटर होल के संरक्षण के लिए टाइप बी सेंटर ड्रिल के काउंटर सिकिंग भाग का शीर्ष कोण कितना होता है। चलिए आप लोग क्वेश्चन नंबर 178 का राइट आंसर कमेंट करते रहिए। क्वेश्चन नंबर 178 का राइट आंसर ऑप्शन डी सही है, 120 डिग्री। चलिए क्वेश्चन नंबर 179 है, एक 20 दांतों वाली गियर को ड्राइवर गियर की तरह स्टैंड पर फिक्स किया गया है। पहले स्टार्ट के पूर्ण होने के बाद और दूसरे स्टार्ट के शुरू होने के पहले ड्राइवर गियर का घूमना चाहिए। चलिए बताइए कितने दांत पर, 24 दांते, 18 दांते, 12 दांते, 6 दांते। आप लोग क्वेश्चन नंबर 179 179 का राइट आंसर कमेंट करिए। चलिए आप लोग कमेंट करते रहिए क्वेश्चन नंबर 179 का। क्वेश्चन नंबर 179 का राइट आंसर ऑप्शन सी सही है और काफ़ी अच्छा ये भी क्वेश्चन है। चलिए क्वेश्चन नंबर 180 है, टेपर टर्निंग की विधियों में से एक विधि टेलस्टॉक की ऑफसेटिंग है। टेलस्टॉक का कौन सा पार्ट ऑफसेट किया जाता है? आप सभी लोग क्वेश्चन नंबर 180 का राइट आंसर कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर 180 का राइट आंसर ऑप्शन ए सही है, बॉडी। चलिए क्वेश्चन नंबर 181 की ओर चलते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सा फैक्टर कटिंग स्पीड के चयन को प्रभावित नहीं करता है? चलिए आप लोग क्वेश्चन नंबर 181 का राइट आंसर कमेंट करते रहिए फटाफट। क्वेश्चन नंबर 181 का राइट आंसर ऑप्शन ए सही है, वर्क पीस का व्यास। क्वेश्चन नंबर 182, लेथ पर कटिंग चिप्स को निम्नलिखित में से किसके द्वारा साफ करना चाहिए? आप लोग ट्रेड के जितने भी आज तक मैंने क्लास कराई सारे क्लास को देख लीजिए और याद भी कर लीजिए, क्योंकि 60 क्वेश्चन ट्रेड से आएंगे, 50% क्वेश्चन ट्रेड के रहेंगे, 120 में 60। तो जो लोगों का सिलेक्शन होगा वो जिन लोगों का ट्रेड में अच्छा करेंगे उन्हीं का सिलेक्शन होगा, ये तो कंफर्म है। तो इसलिए आप लोग ट्रेड को भी साथ साथ में अच्छे तरीके से पढ़ते रहिए। चलिए क्वेश्चन नंबर 182 का राइट आंसर ऑप्शन डी सही है, ब्रुश द्वारा। चलिए क्वेश्चन नंबर 183, लेथ लेड की धात होती है, बताइए आप लोग। इसीलिए मैंने ट्रेड की 3 क्लास रखी है, मैथ की 2 क्लास रखी, रीजनिंग की 2 क्लास रखी, हिंदी की 2 क्लास लाइव रखी, 9 क्लास होती है लाइव हमारे चैनल पर। तो आप लोग Be Topper को Subscribe जरूर करें। चलिए क्वेश्चन नंबर 183 का राइट आंसर ऑप्शन बी सही है, कास्ट आयरन। क्वेश्चन नंबर 184 है, लेथ पर टेपर टर्निंग करते समय टूल को सेट करना चाहिए। चलिए बताइए, बहुत अच्छा क्वेश्चन, मोस्ट इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन मैं रख रहा हूँ। जितने क्वेश्चन आज तक मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट लिखे उनमें से एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, इसीलिए मैं इन्हें मोस्ट इंपॉर्टेंट की श्रेणी में देता हूँ। चलिए आप लोग पता फटाफट क्वेश्चन नंबर 184 का राइट आंसर कमेंट करिए। लेथ पर टेपर टर्निंग करते समय टूल को सेट करना चाहिए। मैंने जो अदर पेपर की ट्रेड के क्वेश्चन देखे हैं, जो मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट लिखता हूँ वो कहीं ना कहीं क्वेश्चन आए जरूर रहते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 184 का राइट आंसर ऑप्शन ए सही है, बिल्कुल सेंटर हाइट पर। चलिए क्वेश्चन नंबर 185 है, लेथ पर कूलेंट प्रयोग करने का उद्देश्य होता है। चलिए आप लोग क्वेश्चन नंबर 185 का राइट आंसर कमेंट करते रहिए। क्वेश्चन नंबर 185 का राइट आंसर ऑप्शन डी सही है, उपरोक्त सभी। चलिए क्वेश्चन नंबर 186 है, प्रेस फिट जिग बुशिक्स पाए जाते हैं, बताइए आप लोग। प्रेस फिट जिग बुशिक्स पाए जाते हैं, चलिए बताइए। और ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट में मैं रख रहा हूँ, कहीं ना कहीं ये पूछा गया है, मुझे याद भी आ रहा है किसी एग्जाम में। चलिए आप लोग बताइए फटाफट क्वेश्चन नंबर 186 का आप लोग राइट आंसर कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर 186 का राइट आंसर ऑप्शन सी सही है, ए व बी दोनों, यानी हेड वाले और बिना हेड वाले। चलिए क्वेश्चन नंबर 187 है, मीट्रिक सेंटर गेज का कोण होता है। चलिए बताइए, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है 187। आज मैं जो टेस्ट पेपर लेकर हूँ ये सारे क्वेश्चन कहीं ना कहीं पूछे जा चुके हैं, बार बार जो जो क्वेश्चन आ रहा है मुझे याद आ रहा है कि किसी ना किसी एग्जाम में पूछे गए, तो ये सभी क्वेश्चन का आपका फटाफट सही उत्तर देना, और जिनको ये क्वेश्चन ना याद हो ये वीडियो को दोबारा पब्लिश होने के बाद जरूर देख लीजिएगा और एक एक क्वेश्चन याद कर लीजिएगा। चलिए 187 क्वेश्चन नंबर 187 का राइट आंसर ऑप्शन डी सही है, 60 डिग्री। चलिए क्वेश्चन नंबर 188, एक्मी थ्रेड काटने के लिए थ्रेडिंग टूल को निम्नलिखित में से किस कोण पर ग्राइंड करना चाहिए। फटाफट आप लोग क्वेश्चन नंबर 188 का राइट आंसर कमेंट करते रहिए।
क्वेश्चन नंबर 188 का राइट आंसर ऑप्शन सी सही है, 29 डिग्री। चलिए क्वेश्चन नंबर 189 है, सीमेंटेड कार्बाइड टूल का टिप सैंक पर जोड़ा जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 189 का राइट आंसर दीजिए। इन्हीं तीन ऑप्शन में आपको देना है, सबका इसका राइट आंसर सबका सही जाना चाहिए। चलिए फटाफट मैं देख रहा हूँ, करते रहिए आप लोग फटाफट, और थोड़ा फास्ट करिए, फटाफट कमेंट करते रहिए, सभी लोगों का जल्दी जल्दी करते रहिए। सही जा रहा है कुछ लोगों का राइट आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर 189 का राइट आंसर ऑप्शन बी सही है, ब्रेजिंग द्वारा। चलिए क्वेश्चन नंबर 190 है, 2.5 मिमी पिच वाली 20 मिमी को इंटरनल स्क्वायर थ्रेड काटने के लिए कोर डायमीटर होना चाहिए। चलिए आप लोग क्वेश्चन नंबर 190 का राइट आंसर कमेंट करिए, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। चलिए क्वेश्चन नंबर 190 का आप लोग फटाफट राइट आंसर कमेंट करते रहिए। क्वेश्चन नंबर 190 का राइट आंसर ऑप्शन ए सही है, 17.5 मिमी। चलिए क्वेश्चन नंबर 191 है, लेथ कटिंग टूल्स के लिए निम्नलिखित में से किस मटेरियल को किसी निश्चित आकार में फोर्जिंग किया जा सकता है। चलिए आप लोग बताइए, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन। आज सारी जो मैंने टेस्ट पेपर चूज किए सब क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट में है। चलिए क्वेश्चन नंबर 191 का आप लोग कमेंट करते रहिए राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 191 का राइट आंसर ऑप्शन बी सही है, high carbon steel. Question number 192 है, डाउटल चेजर्स को क्लैंप किया जाता है। बताइए आप लोग, क्वेश्चन नंबर 192 का राइट आंसर आप लोग दीजिए। क्वेश्चन नंबर 192 का राइट आंसर ऑप्शन सी सही है, स्पेशल टूल होल्डर में। चलिए क्वेश्चन नंबर 193, लेथ मेंड्रल का प्रयोग किया जाता है। चलिए बताइए आप लोग क्वेश्चन नंबर 193 का राइट आंसर करते रहिए। क्वेश्चन नंबर 193 का राइट आंसर ऑप्शन बी सही है, जॉब के व्यास को उसके होल बोर के संकेंद्रित मशीन करने के लिए। चलिए क्वेश्चन नंबर 194, इंडियन स्टैंडर्ड के अनुसार स्लिप गेजों के निम्नलिखित में से किन चार ग्रेडों की सिफारिश की गई है। चलिए बताइए आप लोग, क्वेश्चन नंबर 194 का राइट आंसर दीजिए आप लोग फटाफट। क्वेश्चन नंबर 194 का राइट आंसर आप लोग करते रहिए। क्वेश्चन नंबर 194 का राइट आंसर ऑप्शन ए सही है, ग्रेड 00, 0, 1 और 2। चलिए क्वेश्चन नंबर 195 और इस टेस्ट पेपर का ये लास्ट क्वेश्चन हम रख रहे हैं, आज का सेशन यहीं तक रखेंगे। निम्नलिखित में से स्लिप गेजों का कौन सा ग्रेड टूल रूम में प्रयोग किया था, बताइए आप लोग फटाफट। और 12 बजे आप लोग मैथ में मुझे जरूर लाइव आइए, क्योंकि आज बहुत अच्छी मैथ का लाइव टेस्ट होगा। आप लोग फटाफट 12 बजे लाइव आ जाया करें टाइम से। चलिए क्वेश्चन नंबर 195 का राइट आंसर आप लोग देते रहिए।
चलिए मैं क्वेश्चन नंबर 195 का राइट आंसर नहीं बता रहा हूँ, आप सभी लोग कमेंट सेक्शन में कहाँ में आंसर कमेंट कर कर बताइएगा, लाइव चैट में मत बताइए, आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं दूसरी वीडियो में बताऊंगा इसका राइट आंसर। चलिए ये आपका मैं वर्क दे रहा हूँ, आप लोग सभी लोग फटाफट इसका कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिएगा। और अगर वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो तो एक बार लाइक जरूर कीजिएगा फ्रेंड। Thanks for watching, मिलते हैं 12 बजे मैथ का लाइव टेस्ट में, आप सभी लोग जरूर आइए।